अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी आप सबके? मैं खैरियत से, अल्लाह पाक आप सबको भी अपने हिफ्ज़ अमान में रखे जी, आमीन। आज मैं लेकर हाजिर हूँ जी आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार डिलीशियस से चनों की रेसिपी, जो कि कराची के इंतहाई मशहूर होटल की एक रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सेम टू सेम होटल के अंदाज़ में ही ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन केस में इंतहाई लाजवाब बनकर तैयार होगी, जो कि हम मार्केट से बहुत ही महंगे दामों ले लेकर ये चने खाते हैं संडे के वाले दिन। लेकिन अगर ये घर में आप बनाएंगे बहुत कम बजट में ये रेसिपी आपकी बनकर तैयार होगी, लेकिन खाने में बहुत ही मज़ेदार बनती है। एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा, यकीनन ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी यहाँ पर मैंने हड्डियाँ ली हैं, बीफ की हड्डियाँ हैं। ये इसके इंतहाई अहम इंग्रेडिएंट्स हैं। ईज़िली आपको बीफ वाली शॉप से मिल जाएंगे और बहुत ही सस्ते दामों मिलती हैं। ये तकरीबन 500 ग्राम मैंने बीफ की हड्डियाँ ली हैं और दो कप मैंने चने लिए थे जो कि रात भर भिगो दिए थे। गरम मसालों में यहाँ पे हमने लिया है जो कि हम यखनी में यूज़ करेंगे। डेढ़ इंच का टुकड़ा दालचीनी का है, चार से पाँच लौंग है, दो बड़ी इलायची हैं हमारे पास और दो ही छोटी इलायची यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे हम यखनी बीफ की अलग बनाएंगे, यानी कि बीफ की हड्डी की, और चनों को हम अलग से सेपरेटली बॉईल करेंगे। अच्छी तरह से फुल डन करने हैं। ये हमारी यखनी और चनों की रेसिपी है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने कुकर लिया है। सबसे पहले मैं चनों को बॉईल करूँगी। यहाँ पे मैंने चने शामिल किए हैं जो कि मैंने पूरी रात भिगो कर रखे थे। आप एक से दो घंटे लाजमी इसको कम से कम टाइम दीजिएगा। पानी शामिल कर दिया है, हाफ़ टी स्पून नमक शामिल किया है और एक सीटी पे हम इसको गला लेंगे, यानी कि फुल डन करने हैं यहाँ पे। साथ ही साथ जब तक हमारे चने गल रहे हैं यहाँ पे हम अदरक लहसुन का पेस्ट बनाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हमने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं और चार से पाँच अदद हरी मिर्चें ली हैं, इनका भी हम पेस्ट बना लेंगे। अदरक तकरीबन डेढ़ इंच का टुकड़ा लेना है और लहसुन पूरी एक पोथी है हमारे पास, दोनों का अलग अलग हम पेस्ट बनाएंगे। और देखें जी हमारी एक ही सीटी घूमी थी, हमारे चने बिल्कुल गल चुके हैं। बिल्कुल गले हुए चने होने चाहिए इस वाली रेसिपी में, क्योंकि हमने यहाँ पे यखनी यूज़ करनी है। अगर यखनी जब हम डालेंगे तो अगर चने कच्चे हुए तो मज़ीद ये अकड़ जाएंगे। उसी कुकर में हम यखनी भी बना लेंगे। चने हमने निकाल लिए हैं, हड्डियाँ शामिल की हैं, खुला पानी शामिल करेंगे जितनी हमें यखनी चाहिए हो। और साथ ही हमने यहाँ पे गरम मसाले शामिल कर दिए हैं, नमक हाफ टी स्पून शामिल करेंगे और इसकी भी हम तकरीबन चार से पाँच सीटियाँ लगा लेंगे। तकरीबन मैंने पंद्रह मिनट इनको पकाया था गलने के लिए। हमारे बिल्कुल यखनी देखें जी बिल्कुल तैयार है। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स इस रेसिपी के हैं। यहाँ पे हमने बीफ की यखनी ली है, यानी कि बीफ की हड्डियों की, और चने हमने बिल्कुल फुल बॉयल किए हुए हैं। आधा कप यहाँ पे हम कुकिंग ऑयल यूज़ करेंगे। तीन टमाटरों का पेस्ट जो कि मैंने पहले बताया था, साथ ही हरी मिर्चें, एक बड़े साइज़ का प्याज का पेस्ट बना लिया, अदरक लहसुन का पेस्ट है, आधा कप दही यूज़ करेंगे, वन टीस्पून सुरख मिर्च है, हाफ टी स्पून नमक है, हाफ टी स्पून हल्दी है, हाफ की वन टी स्पून साबुत धनिया पिसा हुआ और हाफ टी स्पून ज़ीरा पिसा हुआ है हमारे पास। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं जी रेसिपी के। सबसे पहले यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, इसमें शामिल कर दिया है जी प्याज का पेस्ट और इसको मैं इतनी देर पकाऊंगी कि इसका लाइट सा पिंक सा कलर आ जाए, क्योंकि प्याज को बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे ब्राउन करना है, नहीं तो प्याज के कच्चे की स्मेल आएगी इसमें।
प्याज को लाइट बेबी पिंक कलर का कर लिया, इसमें मैंने पेस्ट शामिल कर दिया है अदरक लहसुन का। एक से दो मिनट पकाएंगे ताकि अदरक लहसुन का भी कच्चापन ख़त्म हो जाए। बहुत ही मज़ेदार ये लाजवाब सी रेसिपी बनकर तैयार होती है। साथ ही मैंने तमाम ड्राई इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे शामिल कर दिए हैं। सुरख मिर्च सुरख मिर्च पिसी हुई, नमक और हल्दी, पिसा हुआ धनिया और ज़ीरा। अब मैं तब तक भूनूंगी जब तक अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाए। और साथ ही यहाँ पे टमाटर का पेस्ट और हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल कर दिया है। मैंने अब इतना भूनना है कि हमारे जो यहाँ पे स्पाइसेस शामिल किए इनका कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए और मसाला हमारा बहुत ही अच्छी तरह से भुन जाए। बहुत मज़ेदार ये रेसिपी बनती है, ख़ासतौर पर शादी ब्याह में जब हम सुबह का नाश्ता अपने मेहमानों को देते हैं, उसमें ये वाली रेसिपी लाजमी ये ट्राई कीजिएगा। ये आपके मेहमानों को बहुत पसंद आएगी। पराठों के साथ इसको सर्व कीजिएगा। यहाँ पे मैंने आधा कप दही शामिल कर दिया है। एक से दो मिनट मज़ीद भूनेंगे। एक से दो मिनट भूनने के बाद देखें जी हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से मसाला बिल्कुल मैशी हो चुका है, यानी कि बिल्कुल मिक्स हो चुका है और घी भी बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। इस टाइम पे मैं इसमें शामिल कर दूंगी चने जो कि पहले से बॉईल करके रखे हुए हैं। और चनों को मैं अब तब तक भूनूंगी जब तक अच्छी तरह से ये हमारे भुन जाए चने, जो जो स्पाइसेस हमने इसमें शामिल किए हैं वो अच्छी तरह से चनों में जज्ब हो जाए। बहुत ही ईजी रेसिपी, बिल्कुल डिफरेंट सी रेसिपी। इस संडे में संडे को आप लाजमी इसको अपने नाश्ते में सर्व कीजिएगा। यखनी और चने रात में ही बॉयल करके रख लीजिएगा। बाकी आप इजी कुकिंग है, यानी कि झटपट से ही हो जाएगा बाकी सामान तैयार। तो बहुत ही मज़ेदार, एक बार ये वाली रेसिपी लाजमी अपने नाश्ते में ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। देखें जी अच्छी तरह से मैंने चनों को चार से पाँच मिनट भुना है। कलर देखें जी हमारे चनों का माशाल्लाह से कितना खूबसूरत आया है भुनने के बाद। और घी देखें जी हाँ सागों से अलग हो रहा है। इस टाइम पे मैं इसमें यखनी शामिल कर दूंगी जो कि हमने पहले से तैयार करके रखी हुई है। अच्छा जी, यहाँ पे आप बीफ की हड्डियाँ भी जो हमने इसमें यूज़ की थी वो भी शामिल कर सकते हैं, बेशक वो बहुत मज़ेदार लगती हैं। यहाँ पे मैं वीडियो के लिए कुकिंग कर रही थी इसलिए मैंने शामिल नहीं की, लेकिन अगर वो भी शामिल आप साथ में कर दें तो बहुत मज़ेदार ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। देखें जी पाँच से दस मिनट का दम लगाया है। यखनी शामिल करने के बाद हरी मिर्चें शामिल कर दी हैं, साथ ही हरा धनिया शामिल किया है और हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने गरम मसाला शामिल किया है। सर्व करेंगे लच्छादार पराठों के साथ। बहुत ईजी रेसिपी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। एक बार लाजमी ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, यकीनन ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं मज़ीद इस तरह की वीडियोस बनाती रहूँ। ये तमाम प्रोसेस फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं होता। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।